तो रिएक्ट में हम लोग देख रहे थे इवेंट हैंडलिंग, ठीक है। तो रिएक्ट में इवेंट हैंडलिंग कैसे की जाती है यहाँ पर आ, वो तो हम देखेंगे, लेकिन रिएक्ट का एक टूल भी होता है जिसको बोलते हैं रिएक्ट डेवलपमेंट टूल। ये एक एक्सटेंशन है गूगल क्रोम का। तो मैंने यहाँ पर लिखा कि रिएक्ट डेवलपमेंट टूल क्रोम, तो यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आप इसको ऐड कर लीजिए। तो ये इस ये यहाँ पर मैं ऐड करूंगा तो यहाँ पर ये कंसोल जहाँ आता है आपका वहां पर ये एक्टिव हो जाएगा और यहाँ से हम लोग सारी डिटेल इसकी ले सकते हैं। ये यहाँ पर स्क्रीनशॉट दिया हुआ है, इस तरीके से ये सारी प्रॉपर्टी दिखा देगा, कौन से प्रॉप्स यूज हो रहे हैं, कौन सा हुक यूज हो रहा है और कौन सी स्टेट यूज हो रही है। कंपोनेंट करके यहाँ पर ये टैब आ जाएगा कंपोनेंट करके। तो ये एक रिएक्ट डेवलपमेंट टूल है जिसका हम लोग यूज कर सकते हैं। अभी जब मैं यहाँ पर रन करूंगा रिएक्ट की कोई एप्लीकेशन तो ये एक्टिव हो जाएगा और यहाँ पर जो कंसोल होता है, कंसोल के साइड में ये एक ऑप्शन आएगा और इसमें सारी डिटेल यहाँ पर हमको पता चलेगी, ठीक है। तो ये तो थी एक बात रिएक्ट डेवलपमेंट टूल से रिलेटेड। अब क्या होता है कि जब हम इवेंट हैंडलिंग करते हैं तो हम लोगों ने एक इवेंट का एक एग्जांपल बनाया था और इसमें हम लोगों ने एक फंक्शनल कंपोनेंट बनाया था। फंक्शनल कंपोनेंट बना के हम लोगों ने उस फंक्शनल कंपोनेंट में कुछ फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर हम लोगों ने कुछ फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर हम लोगों ने कुछ वैल्यू पास की थी। वैल्यू से मतलब हम लोगों ने कुछ प्रॉप्स पास किया था और उस प्रॉप्स में हम लोगों ने फंक्शनल कंपोनेंट यूज किया था, ठीक है। अभी हम लोग इवेंट से रिलेटेड कुछ और चीजें देखते हैं कि इवेंट और किस तरीके से वर्क करता है। तो इवेंट से और हम लोगों ने जो फंक्शनल कंपोनेंट से बनाया था उसको हम लोग क्लास कंपोनेंट से भी बनाने का ट्राई करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं क्या करता हूं कि इस एग्जांपल को रन करता हूं। तो मैं यहाँ जाता हूं और यहाँ पर मैं ओपन करता हूं टर्मिनल। तो मैंने टर्मिनल ओपन किया और ये टर्मिनल ओपन करने के बाद में मैंने यहाँ पर लिखा कि cd और यहाँ लिखा मैंने cra और यहाँ लिखा cls और यहाँ पर मैंने लिखा cd और cd के बाद में यहाँ पर मेरे को लिखना पड़ेगा इवेंट एग्जाम्पल। तो मैं यहाँ cd और एक सेकंड मेरे को इससे बाहर आना पड़ेगा, यहाँ लिखना पड़ेगा इवेंट एग्जाम्पल और यहाँ मैं लिखता हूँ cls और cd में जाके यहाँ पर मैं इवेंट डेमो टू ओपन कर लेता हूँ, यहाँ क्लियर स्क्रीन कर देता हूँ और इसको रन करता हूँ। तो मैंने लिखा npm start। अभी npm start हो जाएगा यहाँ पर। तो ये स्टार्ट होगा तब तक हम लोग कुछ बातें यहाँ कर लेते हैं। तो देखिए, अगर आप यहाँ पर एक गलती जो आमतौर पर लोग करते हैं वो गलती ये करते हैं कि यहाँ पर ये app.js फाइल है, है ना, और यहाँ पर जो है वो my button dot js file है। तो my button dot js file जो होती है ये my button dot JS file होते हैं, लोग यहाँ पर इसको कॉल कर देते हैं पैराथीसिस लगा के, तो इसको कॉल नहीं करना चाहिए, डायरेक्ट ऐसा ही लिखा जाता है। हैंडलर का जो नाम है वो यहाँ पर डायरेक्ट ऐसे लिखा जाता है। अगर अगर हम ऐसा करेंगे तो इससे क्या प्रॉब्लम होगी वो हम देखते हैं। तो हमने हमारा प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया, अभी आप देखोगे तो ये क्लिक आ गया। सबसे पहले तो मैं डेमो दिखा देता हूँ डेवलपमेंट टूल का। तो ये कंपोनेंट आ गया और आप इस कंपोनेंट को सेलेक्ट करोगे तो देखो ये माई बटन कंपोनेंट दिखा रहा है और कंपोनेंट में प्रॉप्स दिखा रहा है कि प्रॉप्स यहाँ पर AWS है और ये रेंडर फंक्शन है, रिएक्ट का वर्जन है, सोर्स फाइल ये है, ये सारी डिटेल हमको दिख रही है रिएक्ट की। ठीक है, ये तो था कि रिएक्ट डेवलपमेंट टूल किस तरीके से काम करता है वो बात होगी। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पर इस बटन पे क्लिक करता हूं तो मुझे करेंट डेट और टाइम दिख रहा है। ठीक है, बटन पे क्लिक कर रहा हूं तो यहाँ पर करेंट डेट और टाइम मुझे दिखाई दे रहा है। अब अगर मान लीजिए मैंने अगर यहाँ पर जिस तरह नॉर्मल जावास्क्रिप्ट में हम लोग फंक्शन पास करते हैं तो हम एज ए स्ट्रिंग पास करते हैं और यहाँ पर कॉल देते हैं फंक्शन को। अगर मैं ऐसे दूंगा तो ये तुरंत कॉल हो जाएगा, तुरंत कॉल हो जाएगा यानी पेज के लोड होते ही ये फंक्शन कॉल हो जाएगा और ये इवेंट पे कोई कॉल नहीं होगा और कोई एरर आएगी नहीं। अगर हम कंसोल पे जाएंगे, डिबगिंग करेंगे तो कोई एरर हमको दिखेगी नहीं। तो इस तौर पर नॉर्मली ये मिस्टेक होती है, तो ये चीज ध्यान रखनी कि जब भी हम लोग रिएक्ट में कोई इवेंट हैंडलर को डोम से कनेक्ट करते हैं तो हमको फंक्शन कॉल नहीं देना, नॉर्मल फंक्शन का नाम लिखना है और वो भी वैसे लिखना है जिसे हम लोग जेएसएक्स में कोई जेएसएक्स में हम लोग जैसे कोई फंक्शन, जेएसएक्स में कोई वैल्यू प्रिंट करते हैं, यानी कि जावास्क्रिप्ट एक्सप्रेशन के अंदर हमको लिखना है, ये करली ब्रेसेस के अंदर हमको लिखना है। ये होगी दूसरी बात। ठीक है, अब एक चीज और है कि जो रिएक्ट होती ना, रिएक्ट अपने लेवल पे चीजों को चेंज कर रही है, करेक्ट। तो अगर मैं यहाँ ई पास कर दूं, यहाँ पर मैंने एक इवेंट ले लिया ई। जनरली होता क्या है कि जब भी आप कोई इवेंट हैंडलर बनाते हैं तो जावास्क्रिप्ट आपको एक ऑब्जेक्ट देती है जो ई में आता है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करूं ई को, तो मैं यहाँ पे लिखता हूं console dot log, console dot log और कंसोल डॉट लॉग में इस ई को अगर मैं पास कर देता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, तो मुझे यहाँ पर कंसोल पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पर ये कुछ वैल्यू मिली, ये ऑब्जेक्ट मिल गया ई का। अभी क्या है कि ये जावास्क्रिप्ट वाला ई नहीं है, ये रिएक्ट वाला ई है, यानी कि रिएक्ट अपने लेवल पे चीजों को चेंज कर रही है। रिएक्ट ने क्या किया कि जावास्क्रिप्ट का जो इवेंट का ऑब्जेक्ट था उसको अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग रिएक्ट ने चेंज कर दिया। रिएक्ट ने चेंज क्यों किया? रिएक्ट ने चेंज इसलिए किया क्योंकि क्या होता है कि जावास्क्रिप्ट का जो इवेंट ऑब्जेक्ट होता है वो अलग-अलग ब्राउजर पे अलग-अलग बिहेवियर करता है, लेकिन रिएक्ट ने इसको मॉडिफाई करके यूनिफॉर्मिटी अचीवमेंट की है। यूनिफॉर्मिटी का मतलब यहाँ पर यह है कि सारे वेब ब्राउजर पे एक जैसा रिजल्ट हमको मिलेगा, क्योंकि रिएक्ट ने इस ऑब्जेक्ट को कर दिया चेंज, ठीक है। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग जो है वो सिंथेटिक इवेंट बोलते हैं। अगर आप यहाँ पर जाओगे और आप यहाँ पर देखोगे तो सिंथेटिक इवेंट, तो ये इसकी बेस क्लास है, लेकिन हमको जो क्लास यूज करनी है वो क्या होगा, वो अगर हम लोग इसको बोलेंगे तो ये जो होगा वो सिंथेटिक इवेंट हम लोग बोलेंगे, सिंथेटिक बेस इवेंट हम लोगों को नहीं बोलना है, ये तो क्लास का नाम है इसका, तो क्या हो जाएगा, सिंथेटिक इवेंट हो जाएगा। अब दूसरी बात आती है, दूसरी बात ये है यहाँ पर कि जो ऑब्जेक्ट है, यानी कि ये जो ऑब्जेक्ट है, क्या ये ऑब्जेक्ट वो इवेंट नहीं देता जो हमको ब्राउजर देता है, वो भी हमको देता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको एक प्रॉपर्टी यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये जो प्रॉपर्टी है नेटिव इवेंट, तो नेटिव इवेंट मतलब वेब ब्राउजर के इवेंट की बात हो रही है यहाँ पर। तो ये नेटिव इवेंट वो प्रॉपर्टी, अगर आप नेटिव इवेंट करके एक्सेस करेंगे तो ये ई आपको ब्राउजर स्पेसिफिक इवेंट की इवेंट प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। लेकिन आप क्या करना चाह रहे थे यहाँ पर, आ, हम लोगों ने देखा तो ये रिएक्ट का इवेंट है, जावास्क्रिप्ट का इवेंट नहीं है। अगर इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इवेंट हैंडलर में रिएक्ट क्या ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई करती है, तो रिएक्ट ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई करती है। रिएक्ट तो डोम को भी मॉडिफाई कर देती है, जिसको वर्चुअल डोम बोला गया है, क्योंकि रिएक्ट क्या करती है कि जो डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट है या जो डोम ऑब्जेक्ट है, रिएक्ट उसको अपने हिसाब से अपडेट करती है, तभी तो वर्चुअल डोम बनता है और रिएक्ट का परफॉर्मेंस बढ़ जाता है। तो यहाँ पर उसी तरीके से रिएक्ट ने इस इवेंट को भी मॉडिफाई किया और उसको हम लोगों ने बोला कि ये जो है वो सिंथेटिक इवेंट है, ठीक है। पर्पस क्या था सिंथेटिक इवेंट को कि जो ब्राउजर का इंपैक्ट है वो हर ब्राउजर पे एक जैसा आए, इसलिए ये किया रिएक्ट। अब हम लोग क्या करते हैं कि ये जो हम लोगों ने एग्जाम्पल बनाया, ठीक है, हम लोगों ने ये एग्जाम्पल बनाया था और हम लोगों ने एक, एक फंक्शन कंपोनेंट बनाया था, ठीक है, फंक्शन कंपोनेंट हम लोगों ने बनाया था। अब हम इसी एग्जांपल को एक खास, ये इसी एग्जांपल को हम लोग एक क्लास बेस्ड कंपोनेंट में चेंज करते हैं, ठीक है। तो क्लास बेस्ड कंपोनेंट में चेंज करने के लिए सबसे पहले तो मैं चेंज करता हूँ माय बटन को। तो माय बटन में मैंने ये फंक्शन बनाया था, है ना, तो मैं इस, इस पूरे फंक्शन को कर देता हूँ यहाँ पर कमेंट और इसको मैं चेंज करता हूँ क्लास बेस्ड कंपोनेंट में, सिंपल। या इसको हटाई देते हैं हम लोग, क्योंकि हम लोगों को पता है कि हम लोगों ने एक बटन बनाया, एक हैंडलर बनाया और उसके क्लिक पे वो जो बटन है डेट और टाइम दे रहा है। तो अगर आप क्लास बेस्ड कंपोनेंट में जाएंगे तो आपको यहाँ पर IMCR में लिखता हूँ, ये एक शॉर्टकट टूल है IMCR। ये कैसे आता है, आप यहाँ पर IMCR लिखोगे, ये रिएक्ट शॉर्टकट का एक एक्सटेंशन है। यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको ये रिएक्ट शॉर्टकट के नाम से मिल जाएगा। ये मैंने E S, ES seven करके है, ये वाला एक्सटेंशन, ठीक है, ये है, इसको मैंने इंस्टॉल कर रखा है। तो इस वाले एक्सटेंशन से क्या होगा कि हमको शॉर्टकट मिल जाएंगे रिएक्ट के, ठीक है। तो यहां पर मैंने लिखा इंपोर्ट, तो IMCR लिखा, तो import React component from React, ये आ गया। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर, यहाँ पर जाकर मैंने लिखा क्लास, तो ये क्लास बनाई मैंने, और मेरा कंपोनेंट बनाया था मैंने माय बटन का, तो मैंने माय बटन कंपोनेंट बनाया, यहाँ पर मैंने एक्सटेंड किया तो ये एक्सटेंड हो गया, और एक्सटेंड में जाके मैंने कंपोनेंट कर दिया, ये बन गया मेरा, ये मेरी क्लास बनी। अभी मैंने, मेरे को क्लास के अंदर क्या बनाना है, क्लास के अंदर मेरे को एक इवेंट हैंडलर बनाना है और एक बटन कंपोनेंट बनाना है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, कंस्ट्रक्टर कॉल करता हूँ, ठीक है। कंस्ट्रक्टर कॉल करता हूं, तो मैंने यहाँ पर कॉल किया कंस्ट्रक्टर, ये कंस्ट्रक्टर हो गया, और इस कंस्ट्रक्टर के अंदर मैंने आ, कुछ प्रॉपर्टी जैसे कि प्रॉप्स को पास कर दिया, जो कि बेस्ट प्रैक्टिस है, हालांकि इसका यूज नहीं है लेकिन ये बेस्ट प्रैक्टिस है इसलिए इसको पास कर दिया हम लोगों ने। और जब भी हम लोग कंस्ट्रक्टर बनाते हैं तो हम लोगों को सुपर कॉल करना पड़ता है पहली लाइन पे, तो मैंने यहाँ सुपर कॉल कर दिया और सुपर के अंदर भी यहाँ पर मैंने प्रॉप्स को पास कर दिया, ठीक है। अब ये चीज तो हो गई, ठीक है, ये कंस्ट्रक्टर हो गया, सुपर बन गया। अब हम लोग पहले रेंडर फंक्शन बनाते हैं और फिर हम लोग इवेंट फंक्शन बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर रेंडर फंक्शन बनाया, ये मेरा रेंडर फंक्शन हो गया। रेंडर फंक्शन के अंदर सिंपल मुझे एक इवेंट रिटर्न करवाना है, तो मैंने जो पुराना कोड है वही यहाँ पे रिटर्न करा दिया, ठीक है। अब क्या होगा, अब यहां पर चूंकि मैंने लिखा this dot, this dot handler, this dot handler, तो this dot handler मैंने लिखा, तो यहां पर मैं गया कंसोल डॉट लॉग, मैंने कंसोल डॉट लॉग किया और कंसोल डॉट लॉग में अगर आप यहाँ पर दिस को प्रिंट करेंगे ना, तो क्या रिजल्ट, क्या हमको रिजल्ट मिलेगा। अगर मैं इस एप्लीकेशन को रन करूं तो कंसोल पे देखिए ये मेरे को कंसोल के ऊपर ये दिस जो है वो मिल गया, कंसोल के ऊपर ये दिस मिल रहा है ना। अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा कि इन रेंडर फंक्शन, चलो ठीक है, मैं इसको यहाँ पर इन इन और इन के बाद इन रेंडर लिख देता हूं और कंकेनेट कर देता हूं दिस को, तो ये इन रेंडर भी यहाँ पर दिख जाएगा मेरे को, ये इन रेंडर ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट यहाँ पर दिख रहा है। तो मेरे को क्या है कि यहाँ पे रेंडर फंक्शन के अंदर दिस मिल रहा है, रेंडर फंक्शन के अंदर दिस मिल रहा है मेरे को। अगर मैं कंसोल डॉट लॉग में दिस करता हूं तो रेंडर फंक्शन के अंदर मेरे को दिस मिल जाएगा। तो कंसोल डॉट लॉग में मैंने यहाँ दिस कर दिया प्रिंट, तो मेरे को दिस एक्सेस हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब हम लोग हैंडलर बनाते हैं पहले, उसके बाद में हम लोग देखेंगे कि इसमें एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है वो हम लोगों को देखना है। तो सबसे पहले मैं इस हैंडलर की कोडिंग लिखता हूं।
तो हैंडलर क्लिक में देखो अभी तो दिस की मेरे को जरूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि अभी जरूरत क्यों नहीं है, जरूरत अभी इसलिए नहीं कि अगर मैं हैंडलर क्लिक का जो कोड है वो लिखूं तो मैं ऐसे, पहले तो मैं हैंडलर क्लिक का कोड लिख देता हूं। चलो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, हैंडलर क्लिक का कोड लिखता हूँ। तो मैंने लिखा हैंडलर क्लिक, हैंडलर क्लिक एक फंक्शन है मेरा जो कि क्लिक पे चलेगा और करेंट डेट और टाइम रिटर्न करेगा। तो मैंने हैंडलर क्लिक लिखा, फिर यहाँ पर मैंने लिखा let, let today is equal to new date, simple, today is equal to new date. तो ये मुझे क्या करेगा, डेट का ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देगा ये। और फिर मैंने अलर्ट करवा दिया यहाँ पर, सिंपल मैंने अलर्ट करवा दिया, अलर्ट में मैंने लिख दिया सिंपल, मैं तो अलर्ट में टुडे को ही अभी रेंडर कर देता हूं। तो मैंने अलर्ट में टुडे को रेंडर कर दिया या डॉट टू लोकेल स्ट्रिंग को रेंडर कर देते हैं हम, सिंपल ये मैंने कर दिया। तो अभी क्या हुआ, हैंडलर क्लिक बन गया, इसको इंपोर्ट एक्सपोर्ट मैंने कर दिया। यहाँ पर देखो माय बटन का कंपोनेंट बना दिया, कंस्ट्रक्टर बनाया, सुपर को कॉल किया मैंने, प्रॉप्स को कॉल किया, हैंडल क्लिक बनाया, हैंडल क्लिक को यहाँ पर ऑन क्लिक इवेंट में मैंने पास किया दिस डॉट हैंडल क्लिक, ये सब हो गया। अभी ऐप को अपडेट करना तो एपीपी पे चलते हैं। एपीपी पे हम लोगों ने फंक्शनल कंपोनेंट बनाया था, तो फंक्शनल कंपोनेंट को मुझे बनाना है क्लास कंपोनेंट, ठीक है। तो क्लास कंपोनेंट बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आईएमसीआर लिखता हूं मैं, यहाँ आईएमसीआर लिखा तो ये कंपोनेंट मिल गया मेरे को, और इसको मैं चेंज कर देता हूं क्लास में, तो क्लास एपीपी हो गई, और यहां पर मैं लिख देता हूं एक्सटेंड, तो एक्सटेंड में कर देता हूं कंपोनेंट, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ रिटर्न की बजाय मुझे रेंडर कॉल करना पड़ेगा इसके ऊपर, हाँ तो इसके ऊपर मेरे को यहाँ पर रेंडर कॉल करना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ रेंडर का कॉल दे दिया, ठीक है, और ये यहाँ से हटाया और रेंडर को यहाँ पे लाके बंद कर दिया। ये रेंडर फंक्शन बंद हुआ मेरा, सबसे पहले यहाँ रेंडर बंद हुआ है ना, रेंडर बंद हुआ और रिटर्न बंद हुआ, और ये जो है क्लास बंद हो गई मेरी, और यहाँ डिफॉल्ट एपीपी कर दी। अब इसको मैं रन करूंगा तो ये जो है वो कुछ इस तरीके का रिजल्ट मुझे दे रहा है, करेंट डेट और टाइम यहाँ पर मुझे मिल रहा है, ठीक है। इसमें तो कोई प्रॉब्लम थी नहीं, सिंपल है यहाँ तो। ये मैंने क्या किया है कि जो लास्ट एग्जांपल मैंने फंक्शन कंपोनेंट से बनाया था उसी को मैंने क्लास कंपोनेंट से बनाया, और यहां पर मैंने इसको डायरेक्ट यूज किया to locale string as a to locale string, ठीक है। यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इवेंट हैंडलर में क्या होता है कि जब आप क्लास कंपोनेंट बनाते हैं, तो जब आप क्लास कंपोनेंट बनाते हैं तो यहां पर क्या है कि आपको जो दिस है, है ना, यहां पर हमको दिस यूज करना अगर होगा तो हम लोग हैंडलर के अंदर हमको दिस मिल रहा है क्या, चलो मैं यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग कर देता हूं। तो मैंने कंसोल डॉट लॉग किया और कंसोल डॉट लॉग में मैंने यहाँ किया इन हैंडलर, मैंने कंसोल डॉट लॉग में यहाँ पे लिखा कि इन हैंड इन इन हैंडल क्लिक लिख देता हूं मैं, ठीक है। इन हैंडल क्लिक मैंने यहाँ पे लिखा हैंड हैंडल क्लिक, और इन हैंडल क्लिक के अंदर मैंने फिर क्या किया, कंसोल डॉट लॉग लिया, और कंसोल डॉट लॉग लेने के बाद में यहाँ पे मैंने दिस को प्रिंट किया। तो क्या रिजल्ट मिलेगा मुझे, इसके कंसोल पे मैं जाता हूँ, कंसोल पे जाके इसको क्लिक करता हूँ इवेंट को, तो यहाँ पर क्या रिजल्ट मिला मुझे, अनडिफाइंड रिजल्ट मिला। लेकिन मुझे दिस की जरूरत है, मुझे इवेंट हैंडलर के अंदर दिस चाहिए, क्योंकि अगर इवेंट हैंडलर के अंदर मुझे दिस नहीं मिलेगा तो मैं क्या करूंगा, तो मैं प्रॉप्स को यूज नहीं कर पाऊंगा, और अगर प्रॉप्स यूज नहीं कर पाऊंगा और स्टेट भी यूज नहीं कर पाऊंगा तो मुझे दिस को लेके आना है। तो इवेंट हैंडलर के अंदर दिस को लाने के लिए हमको बाइंड मेथड यूज करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले तो ये है कि इवेंट हैंडलर के अंदर दिस मिलता क्यों नहीं। अगर हम लोग इसकी बात करें कि इवेंट हैंडलर के अंदर हमको, क्योंकि रेंडर के अंदर तो दिस मिल रहा था ना, रेंडर के अंदर तो दिस मिल रहा था, लेकिन हैंडलर के अंदर यहाँ पर अगर कोई नॉर्मल फंक्शन होता है, जैसे कि अगर मैं यहाँ एक फंक्शन बना दूं, जैसे मैंने फंक्शन बनाया डिस्प्ले, ठीक है, और डिस्प्ले फंक्शन के अंदर मैंने यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग किया, कंसोल डॉट लॉग करने के बाद यहाँ पे मैंने दिस कर दिया, और कंसोल डॉट लॉग के ऊपर यहाँ पर मैंने लिख दिया कंसोल डॉट लॉग, और कंसोल डॉट लॉग में मैंने यहाँ पे लिख दिया कि इन डिस्प्ले, यहाँ पर मैंने लिख दिया इन डिस्प्ले, और इन डिस्प्ले के बाद दिस कर दिया, और इसको मैंने क्या किया, यहाँ से कॉल कर लिया डिस्प्ले फंक्शन को, तो डिस्प्ले फंक्शन को मैंने कॉल दे दिया यहाँ से, ठीक है, कंस्ट्रक्टर के अंदर से इसको कॉल दे दिया, तो क्या होगा, तो इन डिस्प्ले और इन डिस्प्ले में मुझे दिस मिल गया, लेकिन इवेंट हैंडलर के अंदर दिस मुझे नहीं मिला। क्या होता है कि जितने भी आप इवेंट हैंडलर बनाते हो ना, उसमें इवेंट हैंडलर में हमको दिस नहीं मिलता, और दिस हमको क्यों नहीं मिलता, दिस हमको इसलिए नहीं मिलता क्योंकि दिस क्या होता है, दिस वो रेफरेंस होता है जो कि कॉलिंग ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है, ठीक है। अब ये वाले एग्जांपल में क्या हो रहा है कि यहां पर अगर मैं बात करूं दिस की, तो दिस को लाने के तीन तरीके हैं। पहली चीज तो यह है कि जब भी हम हैंडलर बनाएंगे तो हैंडलर के अंदर हमको हैंडलर के अंदर हमको दिस नहीं मिलेगा। और दिस हमको क्यों नहीं मिल रहा है यहाँ पर, यहाँ पर हमको दिस इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि ये जो हैंडलर है, देखो यहाँ पर, अब यहाँ पर इस वाले इवेंट को कौन कॉल कर रहा है, ये वाला जो हैंडलर है इसको कौन कॉल कर रहा है, यहाँ पर जो कॉल हो रहा है हैंडलर को वो ऑन क्लिक कॉल कर रहा है ना, हम तो कॉल नहीं कर रहे ना। ये क्या है कि जावास्क्रिप्ट का जो ऑन क्लिक इवेंट होगा वो ये जो है, ये फंक्शन जो है हैंडलर, ये किसी ना किसी रेफरेंस के अंदर चला जाएगा। जैसे कि मान लो एक्स एक रेफरेंस हो गया, तो अब इसको, तो यहां पर दिस किसको पॉइंट करेगा, यहां पर दिस जो है वो इस एक्स को पॉइंट करेगा। इसीलिए हैंडलर के अंदर हमको जितने भी हैंडलर होते हैं जावास्क्रिप्ट के अंदर, उन हैंडलर के अंदर हमको दिस नहीं मिलता। तो दिस को लाने के लिए हमारे पास में एक मेथड होता है बाइंड मेथड। दिस लाने के तीन तरीके होते हैं। देखो एक सबसे सिंपल तरीका तो यह है दिस लाने का। पहला तरीका तो जो है दिस मिलता इसलिए नहीं है क्योंकि दिस वहां से कॉल होता है जहां से इवेंट इन्वायरमेंट है। अब ऑन क्लिक का इवेंट जहां पे होगा ब्राउजर के अंदर, ऑन क्लिक के इन्वायरमेंट से कॉल हो रहा है, ये हमारी हमारी क्लास के ऑब्जेक्ट से कॉल नहीं हो रहा है, इसीलिए हमको जितने हैंडलर है वहां पे दिस नहीं मिलता। अब अगर मेरे को इस दिस को लेके आना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, दिस अगर मुझे लेके आना है तो एक तो सिंपल तरीका है कि मैं इसको बना दूं एरो फंक्शन। तो अगर मैं इसको देखो अभी तो क्या आ रहा है यहाँ पर अनडिफाइंड आ रहा है, यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर इन हैंडलर के अंदर वाला जो दिस है वो इन हैंडलर वाले इन हैंडलर वाला दिस लेके आ रहा है यहाँ पर अनडिफाइंड। ये जो है वो इन हैंडलर वाला दिस है और ये क्या लेके आ रहा है यहाँ पर अनडिफाइंड लेके आ रहा है। अब इस चीज को अगर मुझको दिस लाना है तो पहला तरीका हम लोग देख लेते हैं कि हम इसको बनाते हैं एरो फंक्शन। तो ये हो सकता है एरो फंक्शन, तो मैं कुछ इसको इस तरीके से बना दूं एरो फंक्शन। तो मैंने इसको एरो फंक्शन बना दिया। अब ये एरो फंक्शन में बना दूंगा तो यहाँ पर दिस मिल जाएगा हमको। इसको क्लियर कर देता हूं और इसको क्लिक करता हूं तो देखो इन हैंडलर के अंदर भी मेरे को दिस मिल गया। तो पहला तरीका जो कि बहुत सिंपल है कि आप इसको बना दो यहाँ पर एरो फंक्शन। ये फर्स्ट फर्स्ट तरीका है दिस को लाने के लिए कि आप इसको यहाँ पर बना दो एरो फंक्शन। तो एरो फंक्शन बनाने से क्या होगा कि हमको दिस यहाँ पर मिल जाएगा। नॉर्मल फंक्शन के अंदर तो दिस मिलता है, सिर्फ और सिर्फ इवेंट हैंडलर के अंदर हमको दिस यहाँ पर नहीं मिलता है। दूसरी बात, अगर मान लो मेरे को यहाँ तो दिस डॉट हैंडलर, अब दूसरा तरीका हम देखते हैं कि दूसरा तरीका किस तरीके से काम करेगा। अगर मेरे को दूसरा तरीका बनाना है तो दूसरा तरीका को देखने के लिए हम लोग एक normal JavaScript JavaScript normal JavaScript function देखते हैं पहले, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाता हूं और यहाँ पर मैं नहीं, एक काम करते हैं हम लोग कि कोई जावास्क्रिप्ट का कोड ओपन कर लेते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर रिएक्ट विद सीडीएन में जाता हूँ और एक एग्जांपल फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। उसको मैं एग्जांपल nine dot H T M L दे देता हूँ, ठीक है, ये दे देता हूँ। यहाँ पर मैं एक कोड लिखता हूँ, मैं बॉयलर प्लेट कोड जनरेट कर लेता हूँ एच टी एम एल फाइव का, और यहाँ पर मैं लगा देता हूँ एक स्क्रिप्ट टैग। तो यहाँ पर मैंने एक स्क्रिप्ट टैग लगा दिया। स्क्रिप्ट टैग के अंदर मैं एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, लेट यूजर ऑब्जेक्ट बनाया मैंने, और लेट यूजर ऑब्जेक्ट के अंदर मैं एक प्रॉपर्टी असाइन कर देता हूँ। क्या प्रॉपर्टी असाइन कर देता हूँ, जिसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि फुल नेम, और मैंने प्रॉपर्टी असाइन कर दी फुल नेम, और फुल नेम के अंदर मैंने असाइन कर दिया नेम, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक गेटर फंक्शन बनाया जिसमें मैंने लिखा यहाँ पर गेट नेम, तो ये गेट नेम लिखा और गेट नेम के अंदर मैंने एक एनोनिमस फंक्शन बना दिया, और इस फंक्शन के अंदर मैंने यहाँ पर लिख दिया कंसोल डॉट लॉग, और कंसोल डॉट लॉग में मैंने यहाँ पे लिख दिया कि दिस डॉट, तो ये दिस डॉट This dot full name, this dot full name लिख दिया, सिंपल ये हो गया। अब अगर मैं इसको यहाँ पर कॉल देता हूँ, यहाँ पर अगर मैं पर्सन, जैसे यहाँ पर मैं करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा यूजर, ठीक है, अभी यूजर डॉट, अगर मैंने यहाँ लिख दिया user dot get name, user dot get name, इस फंक्शन को मैंने कॉल किया यूजर डॉट गेट नेम को, और इस प्रोग्राम को मैंने रन किया, ओपन विथ लाइव सर्वर किया इसको मैंने, ओपन विथ लाइव सर्वर, तो क्या होगा, मुझे गेट नेम मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने रन किया और यहाँ कंसोल में मैं गया तो कंसोल में हमको यहाँ पर जो है वो गेट नेम मिल गया। आप देख रहे हो यहाँ पर गेट नेम मिल गया। लेकिन अगर मैंने इस कॉल को सेट टाइम आउट में डाल दिया, क्योंकि यूजर क्या है, यूजर तो हमारी क्लास का, यूजर तो हमारा ही ऑब्जेक्ट है ना, तो यहाँ पर दिस एक्सेस हो रहा है। लेकिन अगर मैंने इसको यहाँ पर डाल दिया सेट टाइम आउट, जो कि एक फंक्शन होता है सेट टाइम आउट, और इस सेट टाइम आउट में मैंने यहाँ पर डाला जो था मेरा user dot get name, user dot get name, और यहाँ पर मैंने पास कर दिया वन थाउजेंड या एक सेकेंड का टाइम, जो कि हो गया मेरा दो सेकेंड का टाइम, ठीक है। फिर मैंने इसको रिफ्रेश किया तो आप ही देखोगे आप दिस जो है वो अनडिफाइंड आ गया। तो दिस अनडिफाइंड क्यों आ गया, क्योंकि अब दिस हमारी क्लास के ऑब्जेक्ट से नहीं कॉल हो रहा है। अब दिस किससे कॉल हो रहा है, अब जो दिस कॉल हो रहा है वो हो रहा है हमारा, अब जो दिस कॉल हो रहा है वो सेट सेट टाइम आउट से हो रहा है, सेट टाइम आउट से हो रहा है। तो अभी अगर मेरे को यहाँ पे दिस चाहिए तो मेरे को दिस कैसे मिलेगा, तो मेरे को एक फंक्शन यहाँ यूज करना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं बाइंड फंक्शन। तो मैंने लिया let x is equal to, अभी let x is equal to मेरे को क्या लेना पड़ेगा, मेरे को लेना पड़ेगा user dot get name dot bind, और user dot get name dot bind, और यहां पास कर दूंगा मैं यूजर, और यहां पे मैं पास कर दूंगा एक्स, तो मुझे जो है वो मिल जाएगा रेफरेंस। यहाँ पे अगर मैं अब दो, अब देखो यहाँ पर मिल गया मुझे गेट नेम। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मैंने क्या किया कि ये जो गेट नेम था इसको इस यूजर वाले ऑब्जेक्ट से बाइंड वो मेथड है जो कि इस फंक्शन का एड्रेस रिटर्न करेगा और उसके अंदर हम जो ऑब्जेक्ट यहाँ पास करेंगे वो ऑब्जेक्ट इंजेक्ट कर देगा। यानी कि अब जो दिस है, ये वाला जो दिस है, यानी कि कहने का मतलब ये वाला जो दिस है वो अब इस यूजर को पॉइंट करेगा, ये वाला जो दिस है वो अब इस वाले यूजर को पॉइंट करेगा। और यूजर क्या है, यूजर हमारी क्लास का ऑब्जेक्ट है। तो देखोगे आप पूरा का पूरा यूजर हमको मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ कंसोल डॉट लॉग में इसको हटा के केवल दिस लिख दूं, अगर मैं यहाँ कंसोल डॉट लॉग में इसको हटा के केवल दिस लिख दूं तो मुझे जो है वो यूजर ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। यहाँ मैं गया और यहाँ पर मैं दो सेकंड के बाद देखो आप यहाँ पर मुझे पूरा का पूरा यूजर ऑब्जेक्ट मिल गया। तो बाइंड वो मेथड है जो कि कनेक्ट करता है, मतलब ये इस फंक्शन को बाइंड ने कनेक्ट किया और कौन से रेफरेंस से कनेक्ट किया, यूजर से। यानी कि अब ये दिस क्या काम करेगा, अब ये दिस पॉइंट करेगा किसको, ये वाले यूजर को पॉइंट करेगा। तो सेम ट्रिक हमको, ये सेम ट्रिक जो है वो हमको यहाँ पर लगानी है रिएक्ट के अंदर। तो अभी जो है हमको, अभी मैं एरो फंक्शन को हटा के इसको नॉर्मल फंक्शन बना देता हूँ, क्योंकि एरो फंक्शन तो सिंपल है, वो तरीका तो हम लोगों ने देख लिया। तो हमको यहाँ पे मैंने बना दिया इसको एज ए नॉर्मल फंक्शन और एरो फंक्शन मैंने हटा दिया, नॉर्मल फंक्शन बना दिया। अब मुझे दिस चाहिए, तो देखिए एक तरीका तो ये था दिस का कि हम लोग यहाँ पर इसको असाइन कर दें, है ना, मतलब मैं this dot handler dot bind कर देता, this dot handler dot bind, और बाइंड के अंदर यहाँ मैं पास कर देता दिस। एक ये तरीका भी है, लेकिन इससे भी क्या रिजल्ट मिलेगा मेरे को, अगर मैं कंसोल पे जाता हूँ और जो प्रोजेक्ट है मेरा ये वाला, इस पे जाता हूँ और मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो देखिए दिस मेरे को अभी भी मिल गया यहाँ पे, है ना। लेकिन कंसोल डॉट लॉग में दिस डिस्प्ले, ये तो डिस्प्ले वाला दिस है, वन सेकेंड, नहीं, माई हैंडलर क्लिक वाला दिस, माई हैंडलर क्लिक वाला दिस है, तो दिस मेरे को मिल गया। कैसे मिल गया, क्योंकि मैंने नॉर्मल फंक्शन तो कॉल किया, लेकिन यहाँ पर मैंने बाइंड, लेकिन ये तरीका दूसरा तरीका है और ये तरीका सही नहीं है। ये तरीका उन एप्लीकेशन के लिए सही है जिस जो कि छोटी एप्लीकेशन हो जिसमें एक बार क्लिक हो। अभी प्रॉब्लम ये है कि जितनी बार ये क्लिक होगा ना उतनी बार वाइंडिंग यहाँ पे होगी, जितनी बार ये क्लिक होगा उतनी बार वाइंडिंग यहाँ पे होगी। तो इससे बचने के लिए हम लोगों को वहां पर वाइंडिंग करनी चाहिए जहां पर हम लोग आ, सिर्फ जो फंक्शन केवल एक बार चले। तो ऐसा कौन सा फंक्शन है जो केवल एक बार चलेगा, वो फंक्शन है यहाँ पर कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर वो फंक्शन है जो केवल एक बार चलेगा। तो मैंने दिस डॉट, ये तो यहाँ तो मैंने दिस डॉट हैंडल क्लिक ही लिखा है, और दिस डॉट हैंडल क्लिक के बाद में, this dot handle click के बाद में यहाँ पे मेरे को क्या करना पड़ेगा, इस फंक्शन को हटा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है। तो ये फंक्शन मैंने हटा दिया डिस्प्ले, और इस फंक्शन को भी मैंने हटा दिया यहाँ से, और यहाँ पर मैं वाइंड करता हूँ। तो ये कोड में लिखूंगा this dot handle click is equal to this dot handle click is equal to, यहाँ पे मैं लिखूंगा this dot handle click dot bind, और वाइंड के अंदर पास कर देंगे हम लोग दिस। इसका क्या मतलब है, इस लाइन का क्या मतलब है, तो इस लाइन का जो मतलब है वो ये है कि यहाँ पे पहले ये राइट वाला कोड चलेगा, और राइट वाला कोड क्या करेगा कि हैंडल क्लिक, यानी कि दिस डॉट हैंडल क्लिक, यानी कि ये वाला फंक्शन, इस वाले फंक्शन के अंदर ये दिस यानी कि जो कॉलिंग ऑब्जेक्ट है, ये दिस कौन सा है, ये दिस यानी कि माई बटन वाला दिस, ये दिस मतलब माई बटन वाला दिस। तो हैंडल क्लिक वाइंड क्या करेगा, हैंडल क्लिक के साथ कनेक्ट कर देगा इस वाले डिव को और उसको असाइन कर देगा हैंडल क्लिक को, यानी कि हैंडल क्लिक के अंदर हमको माई बटन का ऑब्जेक्ट मिल जाएगा।
ठीक है, हैंडल क्लिक के अंदर माई बटन का ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। तो अभी मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूंगा, तो इसको मैं फिर से रिफ्रेश करता हूं और यहाँ पर मैं इसको क्लिक करता हूं तो आप देखोगे कि इसके अंदर भी माई बटन का ऑब्जेक्ट मिल गया। अब हम लोग इस दिस का यूज करके कोई भी प्रॉप्स हुआ या कोई भी स्टेट हुआ उसको हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो अभी हम लोग इस एक, ये तो हम लोगों ने देखा कि दिस कैसे लाना है, ठीक है, ये हम लोगों ने देखा कि दिस कैसे लेके आना। अब हम लोग एक एप्लीकेशन बनाते हैं जिसमें हम लोग काउंटर बनाते हैं। तो काउंटर, जैसे मान लीजिए हमको इस बटन के क्लिक पे, ये बटन के क्लिक पे अगर मेरे को कोई वैल्यू यहाँ पे काउंट करवानी है, है ना, बटन के क्लिक पे अगर मेरे को कोई वैल्यू यहाँ पर इंक्रीमेंट करवानी है तो उसके लिए मुझे क्या यूज करना पड़ेगा, मुझे प्रॉप्स यूज करना पड़ेगा या स्टेट यूज करना पड़ेगा? उसके लिए मुझे स्टेट यूज करना पड़ेगा और स्टेट को एक्सेस करने के लिए मुझे दिस यूज करना पड़ेगा। इसलिए हम लोग देख रहे थे कि दिस का यहाँ मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना दिस के हम लोग स्टेट एक्सेस नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो अभी हम लोग एक एग्जाम्पल बनाएंगे नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक काउंटर बनाएंगे कि बटन के क्लिक करने पे एक काउंटर बनेगा और उसकी वैल्यू जो है वो यहाँ पर बढ़ती जाएगी या वैल्यू जो है वो इंक्रीज होती जाएगी।